हाई इस जस्मीद फ्राम जस्मीद ख्लासे सुकेश है आप सब तो गाइस आप सब की टेंटेटिव डेट शीट अनाउस हो चुकी है बीए प्रोग्राम बीए ओनर्स बीकॉम और बीकॉम ओनर्स एस वेल की भी एंसी वेब की और रेगुलर की भी यान की सब भी डेट शीट गाइस अनाउस हो चुकी है दियू की ओफिशल वेबसाइट पर बहुत जल यह टेंटेटिव डेट शीट आपको एस वेबसाइट पर भी देखने को मिलेगी आपको बता दूं कि आप सब के जो ए किस-किस की अनाउस होई है और सबसे बड़ी बात एक्जाम मोड क्या है ओफ लाइन है या फिर ऑनलाइन है तो आपको बता दूं कि एक्जाम्स अब ऑनलाइन मोड से लिये जाएंगे और वो भी ओपन बुक एक्जामीनेशन ठीक है जैसे कि इस पर मैं पहले ही वीडियो क पर चुका हूं ठीक है आपका एक्जाम तीन घंटे का लिया जाएगा जिसमें से आपको दो घंटे का ताइम दिया जाएगा एक्जाम्स को लिखने के लिए और एक घंटे का टाइम होगा पेपर को डाउंडोड करने के लिए और दोबारा से री अपलोड करने के लिए आ या फिर उन्होंने improvement का exam fill किया हुआ है तो उनके exam भी इसके साथ साथ ही होंगे यहां कि जुलाई के मन्त में ही आपके सारे exams conduct करवाएं जाएंगे let's suppose जो student semester के है first year के second year के उनके लिए भी बहुत जल्द official announcement की जाएगी may be उनको promote कर दिया जाएं और may be उनके भी exams conduct कर दिया जाएं जैसे कि एक news आई थी NDTV पे ठीक है हमारे education minister दवारा की सब भी जो students है third year के सिर्फ उनके exams conduct किया जाएंगे और first year और second year के students को promote कर दिया जाएगा लेकिर हाला कि इस पर अभी कोई भी official notice नहीं आया नहीं DU की website पे नहीं SOL की website तो आप सब को थोड़ा सा और वेट करना होगा लेकिन जो students third year के हैं आएए बात करते हैं आपकी date sheet के बारे में exam किस तरीके से आपके और कपकर exam है और आपके exams कब खत्म हो रहे हैं तो प्रॉपर तरीके से बात करेंगे गाईस अगर आपनी सब्सक्राइब कर ले और प्रेस कर ले बेल आइकन क्यों क्योंकि यहां पर आपको करते हैं सभी वीडियो के नॉटिफिकेशन बिलकूर ताइम से मिल जाएंगे तो चलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिए हम सभी date sheet के बारे में discuss करेंगे वाई सबसे पहले बात करेंगे date sheet के बारे में sol के students की फिर nc web की भी करेंगे अभी पहले बात करने जा रहे हैं बी ये प्रोग्राम 3rd year के इसमें लिखा गया है who have to appear year and improvement for first and second year उनके भी exams होंगे 3rd year के साथ-साथ अब students को कहते हैं date sheet को समझने में अक्सर बहुत सी मुश्किले आती हैं आपको बता दूँ कि let's suppose आप देखते हैं कि अगर आपके एक ही दिन में दो exam show कर रहा है तो आपको उसको alphabetic order में check करना है let's suppose A, B, C, D, E तो पहले A आया तो A के जो कहते है start होगा alphabetic order के हिसाब से उसका exam पहले होगा जैसे कि मान लीजे कि economics और history का exam आपका एक ही दिन पर पढ़ गया तो पहले आपका exam होगा economics का और फिर आप history के exam को किसी और date में check कर सकते हैं ठीक है आपको बता दूँ कि आपके जो exam start होंगे वो होंगे 1st July से ठीक है और इस exam का timing रहेगा 7.30 a.m. to 10.30 a.m. ठीक है उसके बाद आपका जो पहला exam रहेगा वो English का रहेगा फिर Hindi का और उसके बाद आपके exam दे रहेखे हैं यहाँ पर आप कहते हैं अपने अपने कहते हैं subject wise exams check कर सकते हैं यहाँ पर दे रहेखा आपका exam globalization का जो कि आपका रहेगा 3 जुलाई को same timing रहेगा सुबह साड़े साथ बेसे लेके साड़े 10 बजे तक और यह exam आपका online conduct करवाया जाएगा आपको बता दूं कि आप सभी का 3 घंटे का exam लिया जाएगा 2 घंटे का time होगा exam को लिखने के लिए 1 घंटे का time होगा paper को download करने के ठीक है अब बात कर लेते कि exam खतम कब है BA program third year के S.O.L. के तो आपको बता दूं कि आपका जो last exam रहेगा guys वह आपका रहेगा 14 जुलाई को ठीक है 14 जुलाई को आपका last exam रहेगा अब बात कर लेते हैं NC web students की तो यहाँ पर हमने open कर लिया NC web की date sheet BA program third year की सब कु सेम रहेगा exam आपके रहेंगे एक जुलाई से ठीक है और कहते हैं वैसी आपको चेकने date sheet और कहते हैं इसके लिए आपको तरीन घंडे का time दिया जाएगा यह भी आपका exam open book होगा लेकिन बस फरक यह रहेगा कि इसमें भी आपको कहते है same timing ही दिया जाएगा और इसके साथ साथ आपको जादों की जो आपका last exam रहेगा वो रहेगा बारह जोलाई को यहाँ पर साथ सा लिक दिया भी गया है कि exam किस तरीके से यह लोग conduct करवाएंगे और यह जो open book examination करवाय जा रहे हैं यह सिर्फ 2019 और 2020 के लिए ही करवाय जा रहे हैं क्योंकि situation को देखते होए coronavirus की वज़ा से ठी बीकॉम के students की तो यहाँ पर मैंने कहते हैं बीकॉम की date sheet open कर लिया है 3rd year की लेकिन जिन students की back है 1st और 2nd year में उनके भी exam होंगे BA program वाले students के साथ ठीक है let's suppose माल लीजे exam सिर्फ उन्हीं के होंगे अगर अभी आप 3rd year में और आपकी back आ रही थी 1st और 2nd year में तो आपके exam हों यह नहीं है कि माल लीजिए अगर आप कहते हैं 2nd year में और आपकी 1st year में back आ रही तो आपके भी exam सुंगे जी नहीं अभी सिर्फ जो priority दी जा रही है वो सिर्फ 3rd year students को दी जा रही है आपको जो पहला exam रहा वो रहा 1st July को लेकिन यहाँ पर आपका exam का timing रहा वो थोड़ा स 6 बज़े तक आपको बता दू कि जो आपका last exam रहने वाला है वो आपका रहेगा 16 July को तो वैस यह थी आपकी date sheet I hope कि आपके जो भी doubts है वो सभी doubts दूद हो चुके हैं और अब प्लीज अपने exams की preparation start कर दीजे इस चैनल पे सारी वीडियो में upload कर देखियां 1st year, 2nd year, 3rd year, 2nd year ठीक है तो यह अनकी करने के वीडियो को देखो मैंने important question with answers समझा रहे हैं और अब भी हमने a series start करी है become second year economics की और बहुत जल्द हम कहते हैं 3rd year की भी videos लेके आने वाले है most important questions की तो वीडियो को लाइक करें चैनल को subscribe करें और इस वीडियो को जासे और अपने friends के साथ शेयर कर हुआ है